अगर आपको या आपके परिवार को भिंडी खाना बहुत पसंद है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वैसे तो भिंडी की सब्ज़ी आपने बहुत बार बनाकर खाई होगी, लेकिन आप एक बार ऐसे ज़रूर बनाइएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। recipe room में आपका स्वागत करती हूँ। इसके लिए सबसे पहले हम 250 ग्राम भिंडी ले लेंगे और अच्छे से इसको धो के फिर कॉटन के कपड़े पे फैला के इसको हम थोड़ी देर के लिए सूखने दे देंगे। इसको, इसमें पानी का अंश बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। जब ये अच्छे से सूख जाएगा तो इसको हम फिर काट देंगे। इसको लंबे लंबे चीरे लगाएँगे, इसमें ये थोड़ा ज़्यादा सुंदर देखने में लगेगा, इसीलिए हम इसको ऐसे काटेंगे। आप चाहे तो दूसरे शेप में भी काट सकती हैं। फिर इसमें हम काटने के बाद थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, नमक डालेंगे, लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, सबको अच्छे से मिला देंगे। ज़्यादा कुछ मसाला इसमें नहीं डालना है, ऐसे ही इसको अभी मिला के कुछ देर के लिए छोड़ देंगे। और लास्ट में फिर हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी डाले थे लेकिन कम लग रहा था। दो चम्मच के करीब हम चावल का आटा डाल देंगे और दो चम्मच के करीब हम बेसन डालेंगे। दोनों को बराबर ही डालना है, कम ज़्यादा नहीं करना है, तभी ये ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी ये। और ऊपर से बाद में हम इसमें लास्ट में आधा नींबू डाल देंगे। इसमें हम चावल का आटा और नींबू इसलिए डाले हैं कि ये थोड़ा ज़्यादा कुरकुरी भिंडी बनेगी ये और खाने में भी स्वादिष्ट लगेगी। और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद इसको हम पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। देखिए अब पाँच मिनट रखने के बाद ऐसे ही तैयार हो गया। फिर हम तेल डालेंगे, थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। जीरा आप ना भी डालेंगे तब भी चलेगा, इसमें ज़्यादा मसाला डालना ही नहीं है। फिर इसको हम भिंडी को चारों साइड से मीडियम फ्लेम पे ऐसे ही फैला देंगे। और जब फैला के इसको दो मिनट छोड़ देंगे, फिर इसको हम चलाएँगे। दो मिनट तक छोड़ना है, तुरंत नहीं चलाना है, नहीं तो इसके बीज जो रहता है इसमें भिंडी में वो धीरे धीरे निकल जाएगा। आप चाहे तो इसका बीज भी निकाल सकती हैं, लेकिन हम नहीं निकाले हैं इसका, क्योंकि हमारी भिंडी छोटी छोटी भिंडी थी और ज़्यादा मतलब सही था। फिर इसको हम ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। फिर देखिए हमारा ये भिंडी क्रिस्पी बनके तैयार हो गया है।